Hello students, welcome back. कैसे हो आप सब? मैं हूं स्वाति और स्वागत करती हूं आप सभी का अपने प्लेटफॉर्म पे। तो आज की वीडियो का टॉपिक है types of computers. Types of computers में हम डिस्कस करेंगे different types of computers based on configuration, based on mode of operation. Different different type के जो हैं हम computers इसमें डिस्कस करने वाले हैं। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं computers based on mode of operation, जैसे कि जो तीन तरीके के होते हैं, analog, digital and hybrid computers. तो फ्रेंड्स, कभी आपने ये सोचा है कि जो आप घड़ी पहनते हो क्या वो Analog है या फिर वो Digital है? और अगर Analog है तो वो सिग्नल्स कैसे लेती है और कैसे देती है, और Digital है तो उसको सिग्नल्स कैसे मिलते होंगे? क्या कभी आपने ये सोचा है कि जहाँ पर जिस पंप पे आप पेट्रोल भरवाने जाते हो और वो जो मशीन आपको सामने दिखती है वो भी एक कंप्यूटर ही है, तो वो कौन सा कंप्यूटर है? क्या कभी ये सोचा है आपने कि वो Analog है या Digital है या फिर Hybrid है? तो ये हम पढ़ने जा रहे हैं आज इस वीडियो में कि Analog, Digital और Hybrid computers के बीच में क्या फ़र्क है आपका। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो के साथ। Analog computers वो computers होते हैं जो Analog डाटा को इनपुट लेते हैं और Analog डाटा ही इनपुट में आउटपुट में वो वापस देते हैं। ऑल राइट, जो वो प्रोसेस करके आउटपुट प्रोड्यूस करते हैं, आफ्टर प्रोसेसिंग जो आउटपुट निकलता है वो भी आपका Analog ही होता है। ये क्या करते हैं, they store data continuously in form of physical quantities. मतलब जैसे कि ये कहाँ पर यूज़ होते हैं, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ये यूज़ कहाँ पर होते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, हमें किसी चीज़ की वोल्टेज नापनी है तो जो आपका वोल्ट मीटर है वो वोल्टेज नाप देगा। ऑल राइट, तो वोल्टेज क्या होती है, वो एक फ़िज़िकल फॉर्म में होती है, राइट। वोल्टेज इस फॉर्म में आती है आपकी, घर में करंट होती है तो वो इस तरीके का आता है आपका, राइट। तो क्या होता है, तो ये Analog सिग्नल्स को जब हम फेच करते हैं अपने कंप्यूटर में, जब वो सेंस करता है इस सिग्नल्स को, मतलब जो कंप्यूटर है वो इस सिग्नल्स को सेंस करता है, तो वो आउटपुट प्रोड्यूस करता है हमारा। वो भी आउटपुट कैसा होता है, वो भी Analog नेचर में ही होता है। जैसे साइन कोसाइन का ग्राफ होता है, इसी तरीके से Analog सिग्नल्स होते हैं आपके, जो कि कॉन्टिन्यूस एक वेव फॉर्म होती है, ठीक है। तो ये होते कौन से हैं आपके Analog computers? अब देखिए, आप जो घड़ी पहनते हो रेगुलरली, जो नॉर्मल वाली घड़ी होती है वो नहीं जिस पे टाइम लिखा आता है कि भाई आठ एट वन एट टू आठ दो बज के इतना सेकंड्स हो गए, वो नहीं, वो वाली वॉच जिसमें आपके डायल्स यूज़ होते हैं, ठीक है, जो आपकी घड़ी में टिकटिकी होती हैं वो सब यूज़ होती हैं, वो वाली वॉच की बात कर रही हूँ। तो वो होते हैं आपके Analog computers.
तो ये जो आपने घड़ी पहनी तो वो क्या करेगी, जितना भी टाइम होगा वो इस पर शो कर देगी। और ये टाइम होगा एक एस्टिमेटेड टाइम, मतलब आपके पास एक करेक्ट टाइम नहीं होगा कि भाई दो बज के बीस मिनट हो गए और बीस सेकंड्स हो गए, आपको ये पता नहीं चलेगा। बस आपको इतना पता चलेगा कि दो बीस हो गए हैं और दो उन्नीस हो गए हैं, दो अठारह, ये हम अपना एस्टिमेटेड गेस लगाते हैं इसमें, ठीक है। तो ये सब होती हैं Analog computers. दूसरा एक एग्जांपल ले लेते हैं, अगर किस हमें प्रेशर नापना है जाके, तो प्रेशर कैसे नापेंगे? हमारा एक प्रेशर होगा, उसमें हमने एक पाइप रखा होगा, ठीक है। प्रेशर एज Analog सिग्नल आएगा, ठीक है, एज ए Analog सिग्नल जो है हमारे कंप्यूटर में फेच होगा इस तरीके से। उसके बाद में इस डाटा की प्रोसेसिंग होगी। हमने बोला ना कि क्या करता है, stores data continuously in form of physical quantities. तो फिजिकल क्वांटिटीज़ के फॉर्म में ये डाटा को स्टोर करेगा। इस आउट जो सिग्नल है आपका इनपुट सिग्नल, उसको फेच करेंगे हम इस कंप्यूटर में। कंप्यूटर फिजिकल क्वांटिटीज़ की फॉर्म में कंटिन्यूस डाटा को फिजिकल क्वांटिटीज़ की फॉर्म में स्टोर करेगा। उसके बाद में ये आउटपुट जो देगा वो भी एक ग्राफ की फॉर्म में ही देगा। फॉर एग्जांपल, एक और एग्जांपल ले लेते हैं। प्रेशर हो गया, आप टेम्परेचर ही समझ लीजिए, राइट। किसी बॉयलर का हमें टेम्परेचर नापना है और उसके बाद क्या होगा, यहाँ पर थर्मामीटर लगा होगा, ठीक है, उस बॉयलर पे एक थर्मामीटर लगा होगा। जितना जितना टेम्परेचर इस बॉयलर का हम बढ़ाते जाएँगे उतना टेम्परेचर इस थर्मामीटर पे बढ़ता जाएगा, ठीक है। जैसे जैसे टेम्परेचर हमने नीचे बढ़ाया बॉयलर का, इस थर्मामीटर पे टेम्परेचर उतना ही बढ़ता गया। इस थर्मामीटर से अटैच्ड जो हमारा Analog कंप्यूटर होगा वो हमारा आउटपुट किस फॉर्म में हमें दिखाएगा। अब हमें आउटपुट जानना है, हम थर्मामीटर से नहीं देख सकते जाके, तो वो चीज़ हमारी कंप्यूटर से अटैच होती है। ये है, क्या से क्वांटिटी लेता है, कंप्यूटर लेता है फिजिकल क्वांटिटीज़, ठीक है, फिजिकल फॉर्म ऑफ डाटा, और हमें आउटपुट वो कंप्यूटर देगा कुछ इस तरीके से बना के, ये कॉन्टीन्यूस सिग्नल्स, ठीक है, कि भाई टेम्परेचर बढ़ रहा है, कॉन्टीन्यूसली बढ़ रहा है, तो वो कॉन्टीन्यूस सिग्नल्स हमें बना के देगा जो कि एक एस्टिमेटेड हमारा वैल्यूज़ होंगी। ऑल राइट, अब ये हमें एक एस्टिमेटेड वैल्यू देता था, एक पर्टिकुलर वैल्यू नहीं देता था। जैसे कि टेम्परेचर हो गया तो वो हमें एस्टिमेटेड दिखा देगा कि हाँ भाई हमारा टेम्परेचर इतना है, इतना है, इतना है, तो ग्राफ की फॉर्म में लाइक दिस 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 कि इत-, इस तरीके से हमारा टेम्परेचर वेरी कर रहा है। बट हमें ये एस्टिमेटेड वैल्यूज़ मिलती थी, एक प्रॉपर वैल्यूज़ नहीं मिलती थी इसमें, इसलिए हमें नीड हुई कि हमें Digital कंप्यूटर की तरफ जाना चाहिए। तो ये कहाँ कहाँ पर यूज़ होते हैं आपके Analog computers? ये Analog computers आपके यूज़ होते हैं साइंटिफिक कैलकुलेशन में, इंडस्ट्रियल प्रोसेसेस में, ठीक है, नेविगेशन में, नेविगेशन में डायरेक्शन वगैरह जो आपकी शो होती हैं, मेडिकल्स में स्पीडोमीटर जो होता है आपका, जो बाइक में स्पीडोमीटर लगा होता है ना, वो भी एक तरीके का Analog कंप्यूटर ही है। Then we have thermometer, stethoscope. Stethoscope भी आपने देखा होगा, जब आपका स्टेथोस्कोप लगाया जाता है, हार्ट बीट मेजर करी जाती है, तो भी क्या होता है, वो हार्ट बीट्स की एक एस्टिमेटेड वैल्यू निकल के आती है। एक ये नहीं है कि हाँ भाई इतनी ही, हम उसको पर मिनट जो है एस्टिमेटेड वैल्यू ही चेक करते हैं कि भाई इतना है इसकी हार्ट बीट, तो फिर आ, इसको ये प्रॉब्लम है या फिर ये हो सकता है, तो वो एक एस्टिमेटेड वैल्यू आपको देता है, राइट। एच आर एम हो गया, वोल्ट मीटर हो गया, एम मीटर हो गया, ये सब हैं आपके Analog computers. चलिए आगे चलते हैं, Digital computers के बारे में पढ़ते हैं। Digital computers वो computers होते हैं जो Digital सिग्नल्स के साथ वर्क करते हैं, राइट, जो कि डिस्क्रीट सिग्नल के साथ वर्क करते हैं। Digital या डिस्क्रीट सिग्नल्स वो होते हैं जो काउंटेबल क्वांटिटीज़ होती हैं, क्वांटिटेबल क्वांटेबल क्वांटिटीज़ के साथ काम करते हैं। For example uses digital signals as input, zero one zero one की फॉर्म में Digital सिग्नल्स होते हैं, uh, तो उनको ये एज अ इनपुट लेते हैं और आउटपुट भी आपको Digital फॉर्म में ही ये आपको देते हैं। ये सब यूज़ होते हैं आपके बिजनेस ऑपरेशंस में, एंटरटेनमेंट में, ऑफिस में, Laptops में, कैलकुलेटर्स में, बहुत सारे होते हैं। तो डेस्कटॉप हो गया आपका। अब Digital computers कैसे होते हैं आपके पास, वो Digital सिग्नल ही लेंगे, राइट, और अगर कॉन्टीन्यूस भी लेते हैं तो आपको Digital वैल्यूज़ देते हैं ज़ीरो वन की फॉर्म में, zero one zero one zero one. मतलब कि अब आपने देखा होगा, आप Digital घड़ियाँ होती हैं तो एक घड़ी वो होती है जिसमें आप टाइम नापते हो खुद से, एक एस्टिमेटेड टाइम आता है, और एक वॉच वो होती है जिसमें आपका ये टाइम लिखा आता है कि अब भाई ग्यारह बज के चालीस मिनट और पैंतालीस सेकंड्स हो चुके हैं, जिसमें पूरा का पूरा लिखा आता है। एक स्पीडोमीटर वो होता है जिसमें आप एक एस्टिमेटेड गेस लगाते हो कि बीस से दस से कि बीस के बीच में है, बीस से तीस के बीच में है स्पीड, तीस से चालीस के बीच में स्पीड है। और एक स्पीडोमीटर वो होता है जो एक्यूरेट आपको एक वैल्यू देता है कि ट्वेंटी पॉइंट वन आपकी स्पीड है मीटर पर सेकेंड, ये आपकी स्पीड है। ऑल राइट, तो ये होता है फ़र्क Analog और एक Digital कंप्यूटर में। एंड Digital computers जो होते हैं वो Digital वैल्यूज़ देते हैं और they work on countable values जो काउंट करी जा सकती हैं। Analog जो होते हैं वो Analog signals को इनपुट में लेते हैं और Analog सिग्नल ही ग्राफ की फॉर्म में बाहर वो हमें आउटपुट शो करते हैं। And they do not work on countable quantities, they work on physical quantities and continuous variables. All right, so यहाँ पर हम देख सकते हैं these are most commonly used, work with data represented in binary form, perform faster, give more accurate results than analog signals computers. Then we have hybrid computers. What are these hybrid computers? Hybrid computers वो computers होते हैं जिनमें Analog की और Digital की दोनों की क्वालिटीज़ मिक्सड अप होती हैं। मतलब जो Digital भी डाटा लेता है और Analog भी डाटा लेता है और आउटपुट Digital और Analog दोनों की फॉर्म में दिखाता है। अब ये Hybrid computers कहाँ पर होते हैं? ये Hybrid computers जैसे आपने गए होंगे सीएनजी स्टेशन में, पेट्रोल स्टेशन में पेट्रोल भरवाने, तो आपने वहाँ देखे होंगे। तो क्या होता है, जैसे ही आप पेट्रोल भरवाने जाते हो, आपने उसको बता बोला कि भैया सौ रुपये का पेट्रोल डाल दो, उसने अपना फीड कर दिया कि सौ रुपये, राइट। उसके बाद में क्या होता है, जितना जितना पेट्रोल भरता जाता है उतना उतना पैसा आपको ऊपर दिखता जाता है और उतना ही लीटर जो है वो पेट्रोल ऊपर दिखाता है, राइट। तो पेट्रोल किस फॉर्म में आ रहा है? पेट्रोल आ रहा है कॉन्टीन्यूस फॉर्म में आपके पास, उसके पास Digital भी कॉन्टीन्यूस फॉर्म में जा रहा है, राइट। लेकिन जो आपको डाटा शो हो रहा है वो कैसा हो रहा है? वो हो रहा है आपको डिजिटली डाटा शो। तो ये होते हैं आपके Hybrid computer. सीएनजी स्टेशंस में मशीन्स हो गई जो लगी होती हैं। Then you have H R M, H R M machines होती हैं, जैसे कि आ, आप हार्ट बीट जो आपके चेस्ट पे, जैसे जब आपका ऑपरेशन वगैरह होता है या फिर हार्ट अटैक वगैरह आया होता है तो आप यहाँ लेटे होते हो, आपके चेस्ट पे कुछ मशीन्स लगाई जाती हैं, राइट। इस तरीके से चिपकाया जाता है और ये चीज़ जो है अटैच होती है एक मशीन के साथ में और इस मशीन में डिजिटली शो हो रहा होता है। एक तो इस तरीके से वेव फॉर्म आती हैं, राइट, आपकी हार्ट बीट्स बनी होती हैं और एक नीचे आपकी ऑक्सीजन वगैरह मेजर होके यहाँ पर आई होती है कि भाई नाइन्टी है, एट्टी है, कैसी है। तो पूरा पूरा Digital और Analog दोनों का काम होता है यहाँ पर। तो ये होते हैं आपके Digital hybrid computers. All right, चलिए आगे चलते हैं। बेस्ड ऑन कॉन्फ़िगरेशन, ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में पढ़ाऊँगी बिकॉज फिर वीडियो बड़ी हो जाती है और आप लोग नहीं देखते हो उसको। तो बेस्ड ऑन कॉन्फ़िगरेशन में Micro, Mini, Mainframe और Super computers आते हैं। ये आपको यहाँ से इम्पॉर्टेंट है याद रखना है कि फर्स्ट Super computer वर्ल्ड में कौन सा था, तो वो था आपका Cray C D C six six double zero. Fastest super computer in the world कौन सा था? समिट बाय यू एस ए। अब आपसे पूछा जाएगा first super computer of India कौन सा था? Param eight thousand. And fastest super computer in India कौन सा है? प्रत्युष।
Then we have based on utility. Based on utility हमारे पास दो तरीके के computers हैं, जनरल purpose computers और special purpose computers. General purpose computers होते हैं जो बहुत ही एक्सटेंसिव वैरायटी ऑफ टास्क या फिर ऑपरेशंस परफॉर्म करते हैं, स्टोर करते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं डिफरेंट प्रोग्राम्स को इन इंटरनल स्टोरेज। जैसे कि जितने भी Mainframes computers होते हैं, सर्वर्स होते हैं, Laptops होते हैं, डेस्कटॉप कंप्यूटर होते हैं, वो सारे जो हैं जनरल purpose computers होते हैं। स्पेशल पर्पस वो होते हैं जिनको स्पेसिफिकली डिज़ाइन किया जाता है कुछ स्पेसिफिक प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए ही, कुछ इंस्ट्रक्शन, स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शंस को एग्जीक्यूट करवाने के लिए, या फिर प्री प्रोग्राम्ड, और ये होते हैं pre programmed in a computer. Then we have based on mode of use. Mode of use के ऊपर फिर हमारे पास होते हैं Palmtop, laptop, personal computer, workstation, client and server. All right, तो चलिए ये थी मेरी आज की वीडियो। आई होप आपको समझ में आया होगा Analog और Digital के बीच में फ़र्क और Hybrid computers क्या होते हैं। आगे की वीडियो में मैं आपको कराने जा रही हूँ बेस्ड ऑन कॉन्फ़िगरेशन, जो कि है Micro, Mini, Mainframe और Super computers. चलिए, till then take care and keep studying.